Hello students, ITI NCVT classes में आप सभी का स्वागत है। मैं rupesh singh आज आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूँ। जैसे कि आप लोग को ITI में इंफॉर्मेशन मिल रही होगी कि rojgaar sangam में जाकर आप लोगों को एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करना है। तो इस फॉर्म को फिल करने के लिए आप लोगों को गूगल में rojgaar sangam आपको इनपुट करना पड़ेगा या डालना पड़ेगा। उसके बाद जैसे ही आप देखेंगे तो दो वेबसाइट आएंगी। एक है rojgaar sangam एन आई सी यूपी की, जो कि सेवा योजना है। दूसरी है यूपी गवर्नमेंट की rojgaar sangam dot U P dot government dot in. तो आप सभी लोगों को इसी साइट पर जाकर रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को आगे बढ़ाना है। तो क्या करना पड़ेगा, क्लिक करना, क्लिक करेंगे। क्लिक करने के साथ साथ यहाँ पर लिखा हुआ है साइन अप एंड लॉगिन। तो जिन्होंने पहली बार इस साइट पर आए हैं और उन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो साइन अप करेंगे। तो देखिए मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन आ रहे हैं। यहाँ पर job seeker, institute, company, department. तो आप लोगों को क्या क्या चूज़ करना है, ओनली जॉब सीकर, क्योंकि आपको जॉब चाहिए। इस वेबसाइट के थ्रू आप लोगों को जॉब प्रोवाइड की जाएगी। तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, यानी हम जॉब देख रहे हैं, जॉब सीकर मतलब जॉब देख रहे हैं। तो आपको ITI की इन्फॉर्मेशन भी फिल करनी है, यानी कि अपनी इन्फॉर्मेशन तो डालनी ही डालनी है, साथ साथ में कॉलेज का नाम डालना है। जैसे आप कॉलेज का नाम डालेंगे तो कॉलेज की साइट पर आप लोग की जो नाम है वहाँ पर शो होने लगेंगे। तो मान लीजिए मैंने जॉब सीक जॉब सीकर पर क्लिक किया। जैसे ही जॉब सीकर पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर लिख कर आ रहा है जॉब सीकर। ये ध्यान दीजिएगा जॉब सीकर लिख कर आना चाहिए, कुछ और लिख कर ना आ जाए। कई लोग मोबाइल से, कई लोग लैपटॉप से, कई लोग कैफ़े से बनाएंगे साइट को, यानी रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो मैं ज़्यादातर यही बोलूँगा कि आप लोग सिस्टम या डेस्कटॉप से या लैपटॉप से या किसी कैफ़े में जाकर इसको फिल करें। मोबाइल से करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, पर कोई प्रॉब्लम आती है देन आप चूज़ ज़रूर करिए लैपटॉप या डेस्कटॉप। तो साइन अप करेंगे तो फर्स्ट नेम डालेंगे। मान लीजिए मेरा नाम ऐसे rupesh singh है, तो मेरा फर्स्ट नेम क्या हो जाएगा आर, लास्ट नेम क्या हो जाएगा सिंह, बीच का मिडिल नेम नहीं रहेगा, ये खाली ब्लैंक ब्लैंक रहेगा। अब बात आती है स्टेट की। आप यूपी के हैं या किसी भी स्टेट के हैं तो आप यूपी के लिए साइड है तो यूपी में लोग अधिकतर रजिस्ट्रेशन करेंगे तो यूपी डाल दीजिए। ये करने के बाद डिस्ट्रिक्ट चूज़ करेंगे। जैसे मैं कानपुर रहने वाला हूँ तो मैंने कानपुर फ्लिक कर दिया, ये दी kanpur nagar फ्लिक कर दिया। रजिस्टर फॉर, हम कैंपस स्टूडेंट हैं या किसी बाहर से नॉर्मल हम जॉब सीकर हैं। हम मैं कैंपस हूँ यानी मैं ITI कर रहा हूँ या मैं पास आउट होने वाला हूँ या मैं, या मैं पास आउट हो गया हूँ, तो कैंपस में मैं क्लिक करूँगा। साथ में अपनी एजुकेशन हमारी क्या है, ITI है, देन ITI फिल किया। क्या स्ट्रीम रही है हमारी, जैसे कि बहुत बच्चे कोपा के हैं या वेल्डर के हैं या कारपेंटर के हैं, कॉस्मेटोलॉजी के हैं, डाटा एंट्री के हैं, ड्राफ्टमैन, मैकेनिकल, सिविल, जो भी है।
क्लिक किया, जैसे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर कॉलेज का डिस्ट्रिक्ट आएगा। मान लीजिए kanpur nagar है, kanpur nagar आ गया तो kanpur nagar के ITI जितनी होंगे सब सोने लगेंगे यहाँ पर। अब ITI देखिए कई सारी ITI आ रही है ना, तो government ITI Ghatampur है, मान लीजिए घाटमपुर का कोई कोई बच्चा है या कानपुर का बच्चा है या बिल्हौर का बच्चा है, तो यहाँ पर शो होने लगेगा। तो government IT Ghatampur, government IT Bilhaur, world bank, इस प्रकार से यहाँ पर क्लिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। ईमेल आईडी डालिए जो वैलिड हो, मोबाइल नंबर डालिए जो वैलिड हो, जिस पर ओटीपी आ सके। पासवर्ड बनाइए। मेन पासवर्ड बनाने का तरीका क्या होता है, देखिए मैं आपको सिखा देता हूँ पासवर्ड कैसे बनता है। सबसे पहले तो एक कैपिटल लेटर बनाइए, जैसे कि आर। फिर एक एग्जांपल, जैसे मेरा मेरा नाम रुपेश है तो मैं कैपिटल जो स्टार्टिंग लेटर मैंने आर बना दिया मैंने उसको कैपिटल में। फिर स्टार्टिंग के बाद जो भी होंगे मैंने स्मॉल बनाया। अब एक at the rate, at the rate बना दिया। फिर आप कुछ नंबर्स दे दिए। इस प्रकार से आपको एक कैपिटल लेटर, एक स्मॉल केस, एक अपर केस, एक आप एट द रेट बना दीजिए और कुछ नंबर्स डाल दीजिए 1 2 3 जो भी है। इस प्रकार से आप इस चीज़ को बना सकते हैं। फिर आप अपने जो कैप्चे है उसको फिल करिए, साइन अप कर दीजिए। फिर जब साइन इन करेंगे तो बगल में ही साइन इन का ऑप्शन आ जाएगा, जब फिल हो जाएगा फिर मोबाइल नंबर डाल दीजिए, जो पासवर्ड आया वो पासवर्ड डालिए। अब पासवर्ड आएगा थोड़ा टिपिकल पासवर्ड आएगा, थोड़ा सा डिफरेंट डिफरेंट नंबर आएंगे, तो पूरे नंबर एक बार डाल दीजिएगा। डालने के बाद में उसको एक न्यू क्रिएट का भी ऑप्शन आता है, आप नया पासवर्ड बना सकते हैं। तो आप चाहें तो फॉरवर्ड भी कर सकते हैं, और करने के बाद में यदि भूल जाते हैं तो फॉरवर्ड कर दीजिए। आपको नया पासवर्ड चेंज करना है तो फॉरवर्ड कर सकते हैं। नया पासवर्ड डालिए, ओटीपी आएगा, ओटीपी डालिए, और उसके साथ साथ एक नया पासवर्ड आएगा वो डालिए, उसको आप चेंज कर सकते हैं, न्यू पासवर्ड बना सकते हैं। बहुत सिंपल है। फिर भी कोई समस्या होती है तो ये आपका एक नंबर है, मैं आपको बता दे रहा हूँ, 155330। इस पर आप बताइए कि मैं एक जॉब सीकर के लिए मैंने आईडी अप्लाई करी है, मेरा रजिस्ट्रेशन नहीं हो रहा है, कृपया करके मेरा इस, इस फॉर्म को फिल कराने का कष्ट करें। आप उनकी इन्फॉर्मेशन देंगे, वो आपको बताते जाएंगे और आपकी जो आईडी है वो बनके तैयार हो जाएगी। तो इस प्रकार से जब साइन अप करने के बाद में, यानी रजिस्ट्रेशन करने के बाद में जब लॉगिन करेंगे तो ITI की साइट पे आपका नाम शो होने लगेगा। फिर वहाँ से हम अलाउ कर देंगे, यस इतने बच्चे में रजिस्टर्ड हो गए हैं। आगे भी कई सारी इन्फॉर्मेशन होती हैं, आपकी रिज्यूम बनानी होती है, रिज्यूम बनाने का भी ऑप्शन है, आप ब-, उसका तरीका है बनाने का, वो मैं आगे बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं चाहूँगा कि आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को आगे बढ़ाएं। यदि आपने कर लिया है तो अपने दोस्तों को करवाएं। मैं चाहूँगा कि आप लोग जल्द से जल्द इस rojgaar sangam में उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जो मुहिम चलाई जा रही है जॉब प्रोवाइड कराने की, तो इसका सहयोग करें और साथ दें और वीडियो को शेयर करें। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।